आप देख रहे हैं आपका चैनल Share Bazar विद Ayush और दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं TCS के बारे में। TCS के RESULTS अनाउंस हो गए हैं, कैसे RESULTS आए हैं, क्या कंपनी ने आपको डिविडेंड दिया है और क्या आपको अब share price में उछाल देखने को मिलेगा, तो आपको इस वीडियो में दोस्तों पूरा बताने वाला हूं मैं। तो आप वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा। और फ्रेंड्स अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया हो तो प्लीज़ फ्रेंड चैनल सब्सक्राइब कर दीजिएगा। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करना मत भूलना। तो देखिए जो इसका बेसब्री से इंतज़ार था TCS के RESULTS, वो दोस्तों आज आपको देखने को मिल चुके हैं। उन्होंने कंपनी ने देखिए इनके RESULTS आउट कर दिए हैं और आज आप देखेंगे TCS के शेयर ने धमाकेदार तेज़ी दिखाई है। तीन हज़ार एक सौ बीस पॉइंट नाइन जीरो पे शेयर ने आज क्लोजिंग दी है। एटी एट रुपीज़ शेयर बढ़ा है, two point nine zero percent share में आपको तेज़ी देखने को मिली है। अब अगर हम TCS के पहले चार्ट की बार, चार्ट के बारे में बात कर लेते हैं, फिर आपको मैं इसके RESULTS पूरे अच्छे से बताऊंगा। तो आप देखेंगे शेयर ने आज आपको आखिरी के कुछ मिनटों में जिस तरीके से तेज़ी दिखाई है, और मुझे लगता है कि यहाँ पे जो TCS है वो डेफिनेटली यहाँ से आपको काफ़ी आउट परफॉर्म करता हुआ देखने को और भी मिलेगा, क्योंकि जो RESULTS है वो देखिए आपको ग्रोथ शो कर रहे हैं, भयंकर ग्रोथ शो कर रहे हैं और देखिए उसका इफेक्ट पूरा पूरा शेयर में आपको देखने को मिला है। आखिरी के कुछ मिनटों में आप देखेंगे share price आपको बिल्कुल बढ़ता हुआ देखने को मिला था और ये जो बढ़ोतरी थी ये बिल्कुल RESULTS के कारण आई है। और यहाँ पे आपको एक बार मैं RESULTS बता देता हूँ क्या RESULTS आपको निकल के आए हैं। तो अगर हम TCS के RESULTS के बारे में बात करते हैं तो देखिए दोस्तों TCS के Q three results net profit rise किया है सेवन परसेंट पे, जो हुआ है अब eight thousand seven hundred and one crore, और जो कंपनी ने डिविडेंड declare किया है वो है सिक्स रुपीज़ पर शेयर। तो देखिए डिविडेंड भी अच्छा खासा रिलीज़ किया है और जो नेट प्रॉफिट है वो सेवन परसेंट इंक्रीज़ हुआ है। तो देखिए TCS तो revenue for the quarter rose five point four two percent year on year basis to rupees forty two thousand and fifteen crore compared with thirty nine thousand eight hundred and fifty four crore in the same quarter last year. तो देखिए TCS India's largest IT exporter in terms of revenues on Friday said its profit rose seven point one eight percent year on year basis to rupees eight thousand seven hundred and one crore in December quarter compared to eight thousand one hundred and eighteen crore in the corresponding quarter last year. तो देखिए पिछले साल आपको जो इसका रिजल्ट देखने को मिला था तो उसमें आपको आठ हज़ार एक सौ अट्ठारह करोड़ दिसंबर क्वार्टर में RESULTS अनाउंस हुए थे, लेकिन जो अब हुए हैं वो है eight thousand seven hundred and one crore. तो आप देखेंगे सात परसेंट का काफ़ी अच्छा इंक्रीज़ देखने को मिला है। और आप देखेंगे कि जो RESULTS है वो एक्सपेक्टेड तो थे अच्छे, लेकिन आप कह सकते हैं और भी ज़्यादा अच्छे आए हैं शेयर इसके RESULTS. और यहाँ से मुझे लगता है आपको TCS में बहुत अच्छी तेज़ी देखने को मिलेगी। देखिए कह सकते हैं कि थोड़ी बहुत रैली पहले भी चल चुकी है, शेयर आप देखेंगे एक हफ्ते के अंदर करीबन आठ नौ परसेंट की तेज़ी दिखा चुका है, लेकिन यहाँ से डेफिनेटली आपको जो ग्रोथ है वो डेफिनेटली आपको शेयर में काफ़ी अच्छी दिखाती नज़र आएगी। अगर आप देखेंगे इनके पूरे साल का तो five point four two percent देखिए आपको यहाँ पे इंक्रीज़ देखने को मिला है forty two thousand and fifteen crore as compare to thirty nine thousand eight hundred and fifty four crore. तो आप देखेंगे कि काफ़ी अच्छे RESULTS आए हैं और RESULTS के कारण आप देखेंगे IT sector में आपको बूम देखने को मिलेगा। TCS तो देखिए चलेगा ही चलेगा, लेकिन इसके बाद में जो बाकी सारी कंपनीज हैं उनमें भी डेफिनेटली काफ़ी बढ़िया तेज़ी देखने को मिलेगी। और कंपनी ने जो डिविडेंड अनाउंस किया है उसकी रिकॉर्ड डेट आपको पता होनी चाहिए, वो है 16 जनवरी, यानी 16 जनवरी को यहाँ पे डिविडेंड आ सकता है। तो देखिए सिक्स रुपीज़ पर शेयर है डिविडेंड, जो काफ़ी अच्छा है। और अगर हम बात करें TCS की, तो TCS की कंपनी ने क्या बोला है, तो उन्होंने कहा है कि growing demand for core transformation services and strong revenue conversion from earlier deals have driven a powerful momentum that help us overcome season headwinds and post one of our best performance in the December quarter. तो देखिए कंपनी ने कहा है कि ग्रोइंग डिमांड के कारण और कोर फॉर ट्रांसफॉर्मेशन सर्विसेज के कारण हमको जो हमारा रेवेन्यू है वो स्ट्रॉन्ग हुआ है और हमने बेस्ट परफॉर्मेंस की है दिसंबर क्वार्टर में। तो देखिए one of the best performance इन्होंने अब इस बार की है, और तो इससे कह सकते हैं कि डेफिनेटली TCS में आपको अपना पैसा लगा के रखना चाहिए। एक ऐसी कंपनी जो आपको कमा के दे रही है हर साल भर साल। तो हम एक बार वापस से एक बार चार्ट पे लौट जाते हैं। तो देखिए TCS ने आपको एक साल में कितने रिटर्न्स कमा के दिए, तो ये एक साल में आपको 38% रिटर्न्स कमा के दिए हैं शेयर ने, तो ये काफ़ी बढ़िया है। देखिए 2200 से ये शेयर अब आपको 3000 के ऊपर मिलता है। तो देखिए ईयरली और yearly basis share price आपको काफ़ी अच्छे से रिकवर हो, बढ़ती हुई नजर आएगी। और अगर हम पिछले पाँच साल की यहाँ पे ग्रोथ की बात करते हैं तो पिछले पाँच साल के अंदर देखिए ये शेयर आपको 160% का रिटर्न कमा के दे रहा है। तो देखिए एक ऐसा शेयर है जो आपको साल पर साल काफ़ी अच्छे रिटर्न्स कमा के दे रहा है, मिनिमम थर्टी परसेंट रिटर्न्स कमा के देता है ये ये शेयर। तो डेफिनेटली देखिए TCS में आपको इस वैल्यू पे भी प्राइस में आपको कह सकता हूँ खरीदारी करके रखना चाहिए। और अपना देखिए टाइम होराइजन रखिएगा कम से कम पाँच साल, तो ये शेयर आपको डबल होता हुआ भी नजर आएगा। और मुझे लगता है कि यहाँ से ये शेयर आपको अगले पाँच साल के अंदर माइट भी डबल तो यहाँ पे जाएगा ही, लेकिन मुझे लगता है ये आपको दस हज़ार रुपये के लेवल्स पे भी देखने को मिल सकता है आसानी से। लेकिन अगर मैं अभी की बात करूँ तो डेफिनेटली आपको TCS में तो तेज़ी देखने को मिलेगी मिलेगी यहाँ से। और मुझे लगता है यहाँ से आपको ये बत्तीस सौ से लगाकर चौंतीस सौ रुपये तक के लेवल्स आपको दिखा सकता है आने वाले सेशंस में। अगर हम देखेंगे कुछ आखिरी मिनटों में, तो आखिरी मिनटों के अंदर शेयर में आपको सिर्फ बाइंग देखने को मिल रही है, only one selling, seventeen buy, oscillators neutral है, मूविंग एवरेजेस स्ट्रॉन्ग बाय दे रहे हैं with zero sell, important zero sell, कोई सेलिंग नहीं हो रही है। तो देखिए तेज़ी तो बननी ही पड़ेगी। और जो रिजल्ट्स आए हैं वो तो देखिए पूरा IT sector boom करने वाले हैं। आप देख लीजिए इन्फोसिस, विप्रो जिन जिस तरीके से तेज़ी दिखाई है उन्होंने आज, वो आपको आगे भी कंटिन्यू होती हुई देखने को नज़र आएगी। और मैं कह सकता हूँ जो पहले आप नहीं खरीद पाए कोई भी IT sector में, कहता हूँ यहाँ पे आप इन्फोसिस या फिर विप्रो में पैसा डालिए, डेफिनेटली वो आपको भी बढ़ते हुए नजर आएंगे। और यहाँ पे TCS तो देखिए एक टॉप पिक रहने वाली है। इसके जो रेजिस्टेंस थे वो भी तीनों तोड़ दिए हैं, थ्री टू जीरो फोर पे अभी नहीं जा पाया, मुझे लगता है ये आपको आसानी से चल जाएगा ये मंडे को। तो डेफिनेटली आपको यहाँ पे TCS पे बाय करिए, बाय करिए CMP पे, टारगेट रखिए यहाँ से थर्टी टू हंड्रेड से थर्टी फोर हंड्रेड तक के। और जो आपको स्टॉप लॉस मेंटेन करना है दोस्तों वो कर लीजिए थ्री थाउजेंड का, तो तीन हज़ार के स्टॉप लॉस के साथ यहाँ पे बाइंग करिए। और मुझे लगता है TCS यहाँ से आपको काफ़ी बढ़िया रिटर्न्स कमा के देगा। अगर आप इसको ट्रेडिंग पिक लेते हैं तो ट्रेडिंग पिक कर लीजिए, लेकिन ओवरऑल ये एक ऐसा शेयर है जिसको आपके पोर्टफोलियो में ज़रूर होना चाहिए।
तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही। आपको अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना, वीडियो को शेयर जरूर करिएगा। Thank you friends for watching this video.